Good morning students, welcome to Sandipani educational academy. आज हम स्टैंडर्ड थ्री हिंदी सब्जेक्ट में चैप्टर नंबर एट अनुलेखन का अभ्यास करने वाले हैं। आप सभी बच्चों मेरे साथ शब्द को लिखना है, तो आए चलो स्टार्ट करते हैं। शब्द पढ़ो और लिखो। हम इस शब्द को उच्चार के साथ लिखते हैं। तो पहला शब्द है हमारा गुड़िया। तो मैंने यहाँ पे एक शब्द लिखा है, वो है गुड़िया। दूसरा शब्द है हमारा पौधा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे पा की मात्रा और औ की मात्रा, पौधा। फिर लिखेंगे तीसरा शब्द हथौड़ा, इसे हम बोलेंगे हथौड़ा। चौथा शब्द है सांप। फिर लिखेंगे बछड़ा। आपको पता है बछड़ा यानी कि गाय का बच्चा को बछड़ा बोलते हैं। फिर लिखेंगे चम्मच, ऋषि। पेंसिल की मदद से हमें शब्द को ठीक तरह से अच्छे हैंडराइटिंग में लिखना है। तितली, कलम, कलम यानी कि पेन जिससे हम लिखते हैं। ईश्वर, यहाँ पे ई कौन सा है? बड़ी ई, ये शब्द होगा ईश्वर। फिर लिखेंगे कछुआ। क लिखते समय क को इस डंडी के साथ जॉइंट होना चाहिए। इमारत, इमारत में छोटी ई आएगी तो बनेगा इमारत। तुलसी। फिर कक्षा, क और क्षा की मात्रा। औषध, चींटी। फिर नीचे और भी शब्द है, वो है चांद, लड़का, बगुला और कोयल। क लिखते समय हमें ध्यान रखना है जो मैंने बताया वो अजगर, दरवाजा, खुशबू और बालक। ये हो गए हमारे अनुलेखन शब्द। अनुलेखन यानी कि दिया हुआ शब्द को हमें फिर से लिखना है। अब मैं आपको आज का होमवर्क दिखाती हूँ। शब्द पढ़ो और लिखो। हमने जिस तरह से ऊपर के शब्द लिखे, उसी तरह से हमें शब्द को बोल के लिखना है। तो ये हो गया आपका आज का होमवर्क।